हमारे पड़ोसी देश चीन पर यह आरोप लगता है कि इसी देश के वुहान से कोरोना वायरस पूरे विश्व में फैला था। हमारे सीमा क्षेत्र पर चीन बराबर कोई ना कोई उलूल जुलूल हरकत करते रहता है। कहा जाता है कि चीन ने पाकिस्तान को 75 प्रतिशत से ज़्यादा हथियार लिया है और श्रीलंका के इस तबाही में भी उसका बहुत बड़ा रोल है। इतने सारे आरोप तो चीन पर लगते ही रहते हैं, लेकिन अब एक नया आरोप चीन पर तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने लगाया है। दरअसल बात यह है कि तेलंगाना के गोदावरी इलाके में इन दिनों भयंकर बाढ़ आया हुआ है। वहां पर बादल फटने की खबर आई थी। इसी को लेकर के चंद्रशेखर राव ने आरोप लगाया है कि इस भारी बारिश और बाढ़ के पीछे का वजह बादल फटना है। कहीं ना कहीं ये विदेशी साजिश हो सकती है। क्या चीन सचमुच बारिश करवा सकता है? क्या कृत्रिम बारिश संभव है? क्या एक क्या के चंद्रशेखर राव द्वारा लगाए जा रहे आरोप सच है या वो ऐसे ही कुछ भी बोल रहे हैं? यह सब हम आपको आगे बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। हाल ही में तेलंगाना और आसपास के राज्यों में भारी बारिश की वजह से यहाँ के कई जिलों में भारी तबाही मची हुई है। इसी बीच यहाँ के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि गोदावरी इलाके में बाढ़ की बड़ी वजह बादल फटना है। उन्होंने कहा कि यह घटना दूसरे देशों की साजिश भी हो सकती है। चंद्रशेखर राव के इस बयान के बाद चर्चाओं का दौर शुरू हो गया। कोई कह रहा है कि ऐसे ही कुछ भी बोले जा रहे हैं, लेकिन चर्चा क्यों ना हो? इतने बड़े पद पर बैठे लोग अगर इस तरह का आरोप या साजिश की बात करेंगे तो चर्चा होना तो लाजमी है। चर्चा इस बात की शुरू हो गई है, क्या वाकई में ऐसा हो सकता है या यह कोई कोरी कल्पना है? क्या पहले भी ऐसे मामले आए हैं कि कृत्रिम रूप से बारिश करवाई गई हो? दरअसल तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने यह बयान तब दिया जब वह हाल ही में राज्य के बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा करने निकले थे। उन्होंने कहा है कि भारत में बादल फटने की वजह विदेशी ताकतों की साजिश लग रही है। पहले ही उन्होंने लेह, लद्दाख, उत्तराखंड में इस साजिश को अंजाम दे दिया है। आइए सबसे पहले समझते हैं कि बादल अपने आप फटता है या कृत्रिम बारिश के रूप में बादल फटना क्या होता है। साथ ही यह भी जानेंगे कि इससे पहले ऐसा कब हुआ था। छोटे इलाके में कम समय में बहुत ही ज़्यादा बारिश होने को बादल फटना कहते हैं। इसमें इतनी तेजी होती है जैसे बहुत ज़्यादा पानी से भरी एक बड़ी पॉलीथीन आसमान में फट गई हो। इसीलिए इसे हिंदी में बादल फटना और इंग्लिश में क्लाउड बर्स्ट कहते हैं। आधिकारिक तौर पर इसका पैमाना 20 से 30 वर्ग किलोमीटर के इलाके में एक घंटे से कम समय में 100 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश होना है। बस 100 लीटर यूं ही तो आपको यह आंकड़ा बेहद छोटा लग रहा होगा, लेकिन इसकी भयावहता का अंदाज लगाने के लिए आपको एक वर्ग मीटर के बजाय एक वर्ग किलोमीटर के इलाके में इसे अगर फिट करें तो एक वर्ग किलोमीटर इलाके में एक घंटे से कम समय में अगर वहाँ 10 करोड़ लीटर पानी बरस जाए तो समझिए वहाँ की स्थिति क्या होगी।
वैसे तो बादल फटने का इतिहास बहुत पुराना है, लेकिन हाल ही के दशकों में यह मामला उस समय बहुत चर्चित हुआ था जब चीन की राजधानी बीजिंग में ओलंपिक चल रहा था। मौसम विभाग ने मैदान मैच के दिन बारिश होने की संभावना जाहिर की थी और संभावना यह थी कि बारिश के कारण मैच रद्द हो जाएगा, लेकिन इससे बचने के लिए चीन ने मैच से एक दिन पहले ही कृत्रिम बारिश करवा ली थी। इसके लिए एक दिन पहले ही बादल फटने का इंतजाम किया गया और अगले दिन बारिश नहीं हुई और मैच पूरे सुचारू रूप से वहां पर जारी रहा। यह खबर जब मीडिया में आई थी तब किसी को विश्वास ही नहीं हुआ था कि कृत्रिम कृत्रिम बारिश भी कराई जा सकती है। यह खबर 2008 में काफी चर्चा का विषय रहा था। अब सवाल उठता है कि क्या भारत में बादल फटने के पीछे चीन की साजिश है? 1970 से अब तक हमारे देश में बादल फटने की घटना 30 से ज्यादा बार हुई है। यह सभी घटनाएं हिमालय क्षेत्र में हुई है। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश में भी बादल फटने के बाद भारी बारिश से कई बार तबाही मच चुकी है। उत्तराखंड में 2013 में बादल फटने के कारण अचानक आई बाढ़ से केदारनाथ में भयंकर आपदा आई थी। इस दौरान यहाँ लगभग 5000 लोगों की मौत इस कारण से हुई थी। वहीं असम में हर साल बारिश और बाढ़ से कई सौ लोगों की मौत होती रहती है। यह हमेशा आपको खबर में दिखता ही होगा, क्योंकि बादल फटने की ज़्यादातर घटनाएं भारत और चीन के सीमा वाले इलाके में होती है। ऐसे में इसके पीछे चीन की साजिश होने की आशंका जताई जा रही है। चीन सेना समय समय पर भारत के बॉर्डर पर उकसावे वाली कार्रवाई तो करती ही रहती है। चीन पर इस तरह के कई आरोप लगते रहते हैं कि वह प्रकृति के खिलाफ कई तरह के डिसीजन ले रहे हैं, जिसका गलत प्रभाव आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। अब तेलंगाना के सीएम के इस बयान पर आप क्या सोचते हैं, यह हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अगर YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे थे हमारे सहयोगी विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।